नमस्कार मेरे प्यारे किसान भाइयों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आलू में दूसरा पानी दे रहे हैं, लेकिन पानी से पहले हमने इसमें यूरिया खाद भी दिया है और यूरिया खाद के साथ हमने इसमें दिया है जिंक। अब इसमें जिंक हमने 33 परसेंट वाली क्यों दी है और 15 परसेंट उसमें सल्फ़र भी होता है, ये भी मैं आपको बता के चलूँ। तो देखिए, इस समय हो ये रहा है कि आलू की हम नीचे वाली पत्तियों को देखेंगे तो वहाँ पे काले काले काफ़ी धब्बे आपको दिखाई देंगे। वो आपकी जिंक की कमी के कारण भी काफ़ी किसान भाइयों के खेत में ये देखे जा रहे हैं। तो अगर आपने जिंक नहीं डाली है खेत में तो जिंक ज़रूर डालें। और ये जो आप देख रहे हो वेराइटी है, ये चिप्सोना वन जिसपे फूल आना शुरू हो चुका है। 40 से इकतालीस दिन का आज आलू हो चुका है ये तो इकतालीस दिन पे आप फूल आना शुरू हो चुका है। तो किसान भाइयों, इस समय मैं दूसरे पानी में आपको मैं बता के चलूँ, यूरिया भी मैं कंप्लीट कर दूँगा इसी पानी में। लेकिन काफ़ी किसान भाई हमने देखा है कि यूरिया खाद को काफ़ी ज़्यादा डालते हैं, उससे फ़िलहाल कुछ ज़्यादा ऐसा होने वाला नहीं है और बाद में अगली बार उनकी में गलन आने की संभावना ज़्यादा रहती है, जो जड़ गलन आती है। तो फ़िलहाल मैंने दो ही यूरिया खाद देता हूँ और मेरा जो आलू है ज़्यादा बढ़वार नहीं कर रहा है, अपनी जो लिमिट होती है बढ़वार करने की उतनी ही करेगा। लेकिन टाइम के हिसाब से आलू की बढ़वार होनी चाहिए। मैंने ये भी देखा है कि काफ़ी लोगों के आलू की जो आल होती है, यानी पौधा होता है, वो होता है तीन से चार फुट का, लेकिन नीचे आलू उनका फूलता नहीं है, क्योंकि आल ही बढ़ती रहती है ज़्यादा यूरिया डालने से। तो आपको क्या करना है कि अभी जैसे दूसरा पानी लग रहा है तो उसमें अपना देखें, अगर ज़रूरत है तो आप उसमें और भी कुछ डाल सकते हो। तो फ़िलहाल अभी कैल्शियम काफ़ी लोग देना चाहें तो दे भी सकते हैं, और वैसे अगर नहीं दें तो वो काफ़ी अच्छा है, क्योंकि कैल्शियम हमें पचास दिन के लमसम लगाना चाहिए, जो कि आप कैल्शियम नाइट्रेट लगाते हो। तो फ़िलहाल देखिए किसान भाइयों, इसके बारे में आपको बाद में बताऊँगा। फ़िलहाल मैं दूसरे पानी के बारे में बता दूँ कि दूसरे पानी को देने से पहले काफ़ी किसान भाई इसमें अभी ये सोच रहे हैं कि मैंने अभी कुछ टाइम पहले ही पानी दिया है तो मैं अभी नहीं दे रहा हूँ। तो वो सबसे पहले अपने खेत में जाके देखें, अगर आपकी मिट्टी सूख रही है ऊपर से तो पानी दे सकते हैं। और फ़िलहाल दिन का टेम्परेचर इतना ज़्यादा हो चुका है अभी कि मैंने काफ़ी लोग अब स्वेटर पहनने की जगह शर्ट में पहनते हुए देखे हैं, यानी आज शर्ट में घूम रहे थे। और शायद आपको भी यह महसूस हो रहा होगा कि आज गर्मी पड़ी है और आज तारीख है लगभग ग्यारह दिसंबर के आसपास। तो रात का टेम्परेचर तो काफी सही चल रहा है। और मैं आपको एक चीज और बता दूँ, इस समय अगर आप आलू में कुछ फुलाने के लिए दें ना दें, लेकिन आपका आलू जरूर फूल रहा होगा, क्योंकि मैंने कुछ अनुभव भी किया है कि आलू काफी तेजी से फूलता जा रहा है, लेकिन हम उसमें पानी की अगर पर्याप्त मात्रा रखें तो आलू बहुत तेजी से फूलेगा अपने टाइम के हिसाब से।
अगर हम उसमें ज़्यादा कुछ इधर उधर करने की कोशिश करेंगे तो आप उसमें ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते हो, वो अपने टाइम के हिसाब से ही चलेगा। लेकिन हमें इस मौसम को देखते हुए अपने आलू में पानी का विशेष ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि काफ़ी किसान भाई इसी बात को देख के कुछ लापरवाही कर सकते हैं कि अभी तो मैंने पानी आठ दिन पहले या दस बारह दिन पहले भरा था, अभी नहीं भरना चाहिए। लेकिन उस समय का टाइम अलग था, लेकिन आज की स्थिति देखें तो टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा है। आज की स्थिति को देख के अपना निर्णय लें। और फ़िलहाल अगर आपको जिंक की अगर कमी दिख रही है और जिंक आपने पहले नहीं डाली है तो जिंक ज़रूर डालें, क्योंकि जिंक की कमी से पत्तियों में धब्बे देखे जा रहे हैं और काफ़ी लोग उसे अर्ली ब्लाइट समझ के ही दवाई लगा रहे हैं। तो फ़िलहाल वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना और जानकारी आपको अगली वीडियो में देता रहूँगा। नमस्कार।